अब मुस्लिम आबादी बढ़ गई है, तुम्हारा राज खत्म हो गया है। मुगलों ने देश में 800 साल राज किया, जब वो नहीं रहे तो तुम क्या रहोगे? 2027 में तुम जाओगे जरूर, हम आएंगे जरूर। ये शब्द हैं बिजनौर से samajwadi party के विधायक mahboob ali के, जिन्होंने गाजीपुर के सपा सांसद का अनुसरण करते हुए फिर से अपने कदम बढ़ा दिए हैं और साथ ही akhilesh yadav की मुसीबत को भी बढ़ा दिया है, जिसके चलते उनका यूपी उपचुनाव में हो सकता है भारी नुकसान। नमस्कार, मैं हूं अखिलेश पांडे और आप देख रहे हैं capital TV Uttar Pradesh. Uttar Pradesh में सपा प्रमुख akhilesh yadav कई बार यह दावा कर चुके हैं कि up vidhansabha की 10 सीटों पर होने वाले उपचुनाव में वो सभी की सभी सीटों को जीतेंगे, लेकिन शायद akhilesh yadav की इस बात को काटने और उनके रास्ते में रोड़ा पैदा करने के लिए उनकी ही पार्टी के कुछ नेताओं ने यह संकल्प ले रखा है कि कुछ भी हो जाए लेकिन हम akhilesh yadav की राह को आसान नहीं होने देंगे, बल्कि इस उपचुनाव को जीतना टेढ़ी खीर बनाकर ही रहेंगे। मैं ये बात ऐसा इसलिए नहीं कह रहा हूं कि ये बात केवल हवा हवाई है, बल्कि इस बात को आधार देने का काम किया है खुद सपा के गाजीपुर सांसद afzal ansari ने और बिजनौर के सपा विधायक mahboob ali ने। आखिर कैसे इन दोनों ही नेताओं की बयानबाजी सपा के लिए अभिशाप साबित होने जा रही है, ये आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आइए जान लेते हैं कि आखिर क्या है पूरा मामला। दरअसल अभी कुछ दिनों पहले गाजीपुर के सपा सांसद afzal ansari से एक इंटरव्यू के दौरान एनकाउंटर, गांजे के इस्तेमाल और तिरुपति के प्रसाद में मिलावट को लेकर सवाल पूछे गए थे, जिसके जवाब में उन्होंने काफी कुछ बातें कही, लेकिन गांजे को लेकर दिए गए जवाब से काफी बवाल मच गया। गाजीपुर सपा सांसद afzal ansari ने कहा था, गांजा को वैध कर देना चाहिए, लाखों करोड़ों लोग खुलेआम गांजा पीते हैं, उसे भगवान का प्रसाद और भगवान की बूटी कहकर पीते हैं। भगवान की बूटी है तो अवैध क्यों? अपने योगी बाबा से कहिए गांजा को कानूनन मान्यता दिलाएं। अगर गांजा कानूनन अवैध है तो पीने की छूट क्यों? ये दोहरी नीति नहीं चलेगी। इसके अलावा सपा सांसद afzal ansari ने आगे कहा था, कुंभ में एक मालगाड़ी गांजा चला जाए तो खप जाएगा। साधु संत, महात्मा और समाज के बहुत लोग गांजा बड़े शौक से पीते हैं। न यकीन हो तो मेरे साथ गाजीपुर के मठों में चलकर देखिए। लखनऊ में भी पी रहे हैं। मेरी मांग है कि इसे कानून का दर्जा दे दीजिए। बस फिर क्या था, सपा सांसद afzal ansari द्वारा दिए गए इस बयान के बाद अयोध्या, वाराणसी, उज्जैन, गया आदि तमाम स्थानों के साधु संतों व महात्माओं ने इसका विरोध किया। साधु संतों व महात्माओं ने सपा सांसद afzal ansari के इस बयान की घोर निंदा की और साथ ही गाजीपुर पुलिस ने सपा सांसद afzal ansari के खिलाफ बीएनएस की धारा तीन सौ तिरपन तीन के तहत मुकदमा भी दर्ज कर लिया।
वहीं अभी ये मामला कुछ थमा भी नहीं था कि इसी बीच akhilesh yadav के चहेते और करीबी माने जाने वाले एक और सपा नेता ने विवादित बयान दे दिया और बयान ने भी, यानी उनके बयान ने भी akhilesh yadav के लिए मुश्किल खड़ी कर दी है। और जिसके बयान ने ये मुश्किल खड़ी की है वो हैं बिजनौर के सपा विधायक mahboob ali. बिजनौर के सपा विधायक mahboob ali ने भारतीय जनता पार्टी को घेरने के चक्कर में कुछ ऐसी बात बोली कि जिससे न सिर्फ सियासी बवाल शुरू हुआ बल्कि सपा प्रमुख akhilesh yadav की राह का एक और कांटा तैयार हो गया। बिजनौर के सपा विधायक mahboob ali ने एक आयोजन के दौरान भाजपा को चैलेंज करते हुए कहा, उत्तर प्रदेश से अब भाजपा की सरकार जाने वाली है क्योंकि प्रदेश में मुसलमान की आबादी लगातार बढ़ रही है और इसीलिए अब भाजपा के जाने का समय आ गया है। इंशाअल्लाह 2027 में हमारे आने का समय आ गया है और ये तय है कि अब BJP जल्दी से दोबारा लौट नहीं पाएगी। इस दौरान सपा विधायक ने भाजपा सरकार पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा, देश में हर व्यक्ति, हर वर्ग, हर कोई अमन चैन चाहता है, लेकिन कुछ लोग नहीं चाहते। आने वाले वक्त में समझ जाओ, अब तुम्हारा राज खत्म होने वाला है, अब मुसलमानों की आबादी बढ़ गई है। बिजनौर के सपा विधायक mahboob ali यही नहीं रुके, उन्होंने आगे कहा, भाजपा सरकार जो करना चाहती थी वो तो 850 साल हुकूमत करने वाले मुगल भी नहीं कर पाए। हिंदुस्तान को चलाने वाले ये एतबार कर लें कि हिंदुस्तान की आवाम जाग गई है, संसद में भी जवाब दिया गया है। आने वाले चुनाव यानी 2027 में भाजपा जाएगी और इंशाअल्लाह हम आएंगे। सपा विधायक mahboob ali के इस बयान को लेकर भाजपा की ओर से भी करारा जवाब दिया गया है। सूबे के पूर्व डिप्टी सीएम डॉक्टर दिनेश शर्मा ने mahboob ali के इस बयान पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा, samajwadi party के नेता विधायक को समझना चाहिए कि मोदी और योगी शेर हैं, शेर अकेले चलते हैं, भीड़ में नहीं। जनसंख्या बल की धमकी ना दें समाजवादी नेता, हम भी कमजोर नहीं हैं, समझ जाएं वो और उनके नेता। इसी क्रम में mahboob ali के बयान का जिक्र करते हुए देवरिया सदर से BJP विधायक shalabhmani tripathi ने भी इसकी कड़ी निंदा करते हुए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि हिंदुओं को सपा विधायक mahboob ali की खुली भभकी, और इसके साथ ही उन्होंने mahboob ali का वीडियो भी शेयर किया था। वहीं सुभाषपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और यूपी सरकार के पंचायती राज मंत्री omprakash rajbhar ने भी सपा विधायक mahboob ali को जवाब दिया। उन्होंने कहा, mahboob ali जैसे नेता गुलामी में जकड़े हुए हैं, वो अपनी कौम के सबसे बड़े दुश्मन होते हैं। उनमें अगर दम है तो वो सपा मुखिया akhilesh yadav से जाकर बोलें कि 20% मुसलमान सपा को वोट देते हैं, इस बार किसी मुसलमान को मुख्यमंत्री बनाएं।
लेकिन वो ऐसा नहीं करेंगे। जिस दिन वो ऐसा करेंगे तो akhilesh yadav उन्हें पार्टी से निकाल देंगे। उनमें हिम्मत है तो हक और कौम के लिए लड़ना चाहिए। वहीं जहां एक तरफ बिजनौर के सपा विधायक mahboob ali के इस बयान को लेकर भाजपा और उसके सहयोगी दल उसे आड़े हाथों ले रहे हैं, वहीं बिजनौर पुलिस ने सपा विधायक mahboob ali के इस बयान का स्वतः संज्ञान लेते हुए उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली है। एसआई संजीव कुमार ने बिजनौर कोतवाली थाने में इस मामले को लेकर एप्लीकेशन दी, जिसमें उन्होंने कहा कि सपा विधायक ने भाषण में धर्म के आधार पर हिंदू मुस्लिम समुदाय के बीच नफरत फैलाने वाले बयान दिए हैं। पुलिस सपा विधायक mahboob ali के साथ ही सपा जिलाध्यक्ष जाकिर हुसैन पर भी एफआईआर दर्ज कर चुकी है। गौरतलब है कि यूपी में लगातार सपा के दो नेताओं और akhilesh yadav के चहेतों पर एफआईआर हुई है। एक ओर गाजीपुर के सपा सांसद afzal ansari तो वहीं दूसरी ओर बिजनौर के सपा विधायक अपने बयानों से सपा प्रमुख akhilesh yadav के लिए मुश्किल खड़ी कर चुके हैं। एक तरफ एक ने साधु संतों और कुंभ पर निशाना साधा है तो वहीं दूसरी तरफ दूसरे ने मुसलमानों की बढ़ती आबादी की बात कहकर हिंदू बनाम मुस्लिम की राजनीति खेलने की कोशिश की है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी दोनों के इस संदेश को जनता तक पहुंचाने की कोशिश जरूर करेगी और जनता को यह बताने का भी प्रयास करेगी कि आखिर किस आधार पर samajwadi party यूपी उपचुनाव को जीतने की जुगत में लगी हुई है। और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि दोनों सपा नेताओं के बयानों से akhilesh yadav को बड़ा नुकसान भी उठाना पड़ सकता है, क्योंकि जनता के बीच यह संदेश भी जाएगा कि कैसे samajwadi party सिर्फ मुस्लिमों का मत पाने के लिए ही अपनी जद्दोजहद में लगी हुई है। और ऐसे में पीडीए यानी पी और डी के जो हिस्से हैं, अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि पिछड़ों और दलितों को भी इस पार्टी ने पूरी तरीके से दरकिनार किया है, यह संदेश भी जनता के बीच जाएगा। राजनीति से इतर होकर अगर हम यहां जरा सोच कर देखें तो क्या सपा के इन दोनों ही नेताओं को ऐसे बयान देने चाहिए थे? क्या सत्ता पाने की लालसा में वो नफरतों का दौर पूरी तरीके से लाने और साधु संतों के खिलाफ और महात्माओं के खिलाफ इस प्रकार की अनर्गल टिप्पणी करने का ध्येय अपना बना चुके हैं, या फिर उन्हें यह लगता है कि यूपी की जनता बिना अपना बुद्धि विवेक लगाए हुए इनकी बातों में आकर कोई गलत कदम उठाएगी? संभवतः इनके बयानों से फैलने वाली वैमनस्यता का यह अंदेशा लगाकर ही यूपी पुलिस ने इनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। फिलहाल up vidhansabha की 10 सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं, जिसको लेकर सपा प्रमुख akhilesh yadav और भाजपा की ओर से खुद cm yogi आदित्यनाथ ने मोर्चा संभाला हुआ है और 10 सीटों पर होने वाले उपचुनाव कई सालों से यहां इस उपचुनाव से दूर रहने वाली mayawati पूरी तरीके से वापस इस खेमे में उतर रही है, यानी कि इस उपचुनाव में उतर रही है और यहां तक कि अपने कोर वोटर्स को भी गंवाने वाली बसपा सुप्रीमो इस कोशिश में लगी हुई हैं कि एक और बार फिर से सत्ता के बीच उतरा जाए। ऐसे में साफ तौर पर नजर आता है कि उनका उद्देश्य मात्र एक है कि वो खेल बिगाड़ने का काम करेंगी। इसके लिए एक कहावत भी कही गई है, न खेलब न खेले देव, बस खेलवा बिगाड़ब। यानी कि साफ है कि वो सिर्फ और सिर्फ खेल बिगाड़ने का काम करने के लिए ही चुनावी मैदान में अपने प्रत्याशियों को उतार रही हैं। लेकिन साल 2007 और 2012 की अगर हम बात करें तो 2007 से 2012 के बीच सत्ता संभालने वाली बहुजन समाज पार्टी को 403 वोटों में से, यानी 403 सीटों में से मात्र 80 सीटें 2012 के चुनाव में मिली थी, जबकि उनके इक्यावन नेताओं की जमानत तक जब्त हो गई थी। लेकिन वहीं यदि 2017 के UP vidhansabha चुनाव की बात करें तो बसपा ने इस चुनाव में अपना इतना अधिक जनाधार खोया कि वो मात्र 19 सीटों पर ही सिमट कर रह गई। और इसके अलावा 2022 के विधानसभा चुनाव में तो बलिया की रसड़ा विधानसभा सीट के अलावा बसपा एक भी सीट नहीं जीत पाई। आज बसपा के यूपी में मात्र एक विधायक हैं। अब ऐसे में साफ जाहिर होता है कि बसपा का हाथी केवल और केवल सपा और भाजपा के समीकरण को बिगाड़ने के लिए ही इस उपचुनाव में उतरा हुआ है। बहरहाल अब ऐसे में आपको क्या लगता है कि जो लड़ाई मुख्य रूप से भाजपा और सपा के बीच की है, उसमें सपा नेताओं की ओर से की जाने वाली टिप्पणियां वो उसके लिए फायदेमंद साबित होंगी, यानी कि भाजपा के लिए फायदेमंद साबित होंगी, या फिर सपा नेताओं की जमानत पूरी तरीके से जब्त हो जाएगी? और साथ ही साथ बसपा की ओर से चुनाव में उतरने को लेकर भी आपकी क्या राय है, हमें अपने कमेंट्स के जरिए जरूर बताइएगा। फिलहाल अभी के लिए अनुमति दीजिए, फिर मुलाकात होगी किसी और खबर किसी और मुद्दे के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।